हलो दोस्तों नमस्कार आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए हीरा मंडी की कहानी अगर कहानी आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक, सस्क्राइब, सेर जरूर करें और कमेंट में जरूर बताएं तो चलिए देर न करते हुए आपको सुनाते हैं हीरा मंडी की कहानी हीरा मंडी की कहानी पंजाग के लाहोर शहर की एक एतिहासिक और सांस्कृतिक धरोहर को बया करती है यह छेत्र जिसे पहले साही मुहला के नाम से जाना जाता था मुगल काल में अस्थापित हुआ था और अपनी कला, संगीत और नित्र के लिए परशिध था मुगल सामराज के दोरान हीरा मंडी सास्कृतिक गती विदियों का परमुख केंद्र बन गया यहां के तवाइफें अपनी नित्यत, संगीत और काब बिकला में निपुड होती थे वे न केवल मनोरंजन करती थे, बलकि उच्च समाज के लोगों के साथ साहितिक और सास्कृतिक चर्चा करती थे हीरा मंडी में सास्कृतिक कती विदियों की धोल धाम ने इसे एक प्रतिष्ठित अस्थान बना दिया ब्रिटिस काल में हीरा मंडी की चबी में बदलावाया हलाकि यह अस्थान बेश्चा ब्रिति के लिए भी जाना जाने लगा लेकिन यहां की दवायकों उन्हें अपने कला और संस्कृती को संजोग के रखा था वे अपने निर्थ और संगीत के माध्यन से कला की उच्चतम अविव्यक्त करती रही 1947 में भारत पाकिस्तान बिभाजन के बार इरामंडी पाकिस्तान के लाहौर्न में रह गए बिभाजन के वाजूद गिरामंडी अपनी एतिहासिक और संस्कृतिक पहचान को बनाए रखने में कामियाब रही यहां की पुरानी हावेलियां और भ्वमन उसकी संब्रिध संस्कृतिक धरोहर की याद दिलात्र आज गिरामंडी का नाम सुनते ही एक विशिष्ट और एतिहासिक चबी उभरती है यह अस्थान हमें उस समय की कला संगीत और संस्कृतिक की मोहत्म को समझाने का अवसर प्रदान करता है हीरामंडी की कहानी एक गहरी संस्कृतिक की कहानी जो समय के साथ बदनती रही अपनी आत्मा और पहचान को कभी नहीं होया दोस्तो हमारी कहानी ये कैसी लगी अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक, कमेंड और सेयर कर दे जरूर बताना थैंक्यू फोर वाच झाल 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 झाल